भारती सिंग और काजल अगरवाल जैसे कई बॉलिवुड अविनेत्रियां हैं जो साल 2022 में मा बनने का सुख प्राप्त कर चुकी हैं और जिनके घर में आज बच्चे की किलकारियां गोंज रही हैं तबी तो ये अविनेत्रियां खुशी से पूले नहीं समा रही हैं और अप बच्चों के साथ खुब समय बिता रही हैं लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि साल 2022 में अविनेत्रियों की तरह बॉलिवुड की कई अविनेत्रियां हैं जो जल्द मा बनने का सुख प्राप्त करने वाली हैं और जिनके घर में जल्दी एक नन्ने मेमान की किलकारियां गो बारे में जल्दी बच्चे की किलकारियां गोंजेंगी तो चली जानते हैं उनके बारे में नमबर वन नताशा दलाल वालिवुड इंडस्ट्रि के मशूर अभी निता वरुन धवन की प्यारी पतनी नताशा दलाल के बारे में खबरें हैं कि ये प्रेगनेंट हैं जिसका अंदाजा इनके और इनके पती वरुन धवन की एक फोटो से लगाया जा रहा है और खबरे तो ये भी हैं कि अब जल्दी साल 2022 में इनके घर बच्चे के किलकारी गुंजने वाली हैं मगर अभी तक दोनों में से किसी ने भी इस बात को लेकर अपनी सफाई पेश नहीं की ह बाली वोड इंडस्ट्री के मोस्ट गौड जियस और खुबसूरत अभी नेतरी अशुरा राय बच्चन के बारे में ये खबरे हैं कि जल्दी साल 2022 में दूसरे बच्चे को जर्म देने वाली हैं और दूसरी बार अपनी जिंदगी में मा बनने का सुख प्राप्त करने वा देने वाली हैं मगर आपको बता दे कि इन अफवाहों के बारे में अभी तक यामी गौतम ने कोई सफाई पेश नहीं की है बॉलिवूड की मशूर सिंगर नेहा ककड के बढ़ते हुए वजन और टमी को देखते हुए पूरे बॉलिवूड इंडस्ट्री में ये अफवाह है कि नेहा ककड प्रेगनेंट है और जल्दी इनके घर में एक महमान की किलकारी भी गुंजने वाली है मगर आपको बता दे बॉलिवूड के बारे में बात करें तो आपको बता दे कि ये प्रेगनेंट है और जल्दी साल 2022 के अंदर ही ये एक प्यारे से बेबी को जन देने वाली है जिसके बात इनके घर में बच्चे की किलकारियां गुंज उठेंगी तो दोस्तों आप सभी नभी नेत्रियों में से किसके बेबी को देखने के लिए जादा एक्साइटेड है आप हमें कमेंट करके बताएं और ऐसी तमाम खबरें जानने के ल बुलें